नमस्कार साथियों, आप सभी का साहित गंगा चरनल में बहुत बहुत स्वागत है। मैं कुंदान आपके साथ आज जैसंकर परसाथ जी द्वारा रची चंद्रगुप्त नाटक लेकर के आया हूँ। यहाँ नाटक जैसंकर परसाथ जी ने 1931 में लिखा था, इसमें चारंग है, हम इस नाटक के निम्न बिंदूओं पर शर्चा करेंगे। तो आपसे आग रहा है कि वीडियो को अंतक जरूर सुने। चंद्रगुप्त नाटक एक एतिहासिक नाटक है। नाटक के कथानक में इतिहास ग्रंथों, सिला लेखों और साहितिक ग्रंथों से प्राप सामगरी का उपयोग जैसंकर परसाथ जी ने किया है। चंद्रगुप्त नाटक के तिन घटना इतिहास सम्मत जान पड़ती हैं। एक सिकंदर का भारत पर आक्रमण, दूसरा नंदवंस का खात्मा, तिसरा सैल्यूकस का पराज़। परसाथ जी ने नाटक की कथावस्तिक को रोचक बनाने के लिए पहली घटना कल्पना के अधार पर गड़ी है। परसाथ जी ने कल्पना का सहारा लिया है। इसी प्रकार कल्याणी का चंद्रगुपत के प्रति प्रेम और पर्वतेश्वर के हत्या घटना क्रम के विकास में सहाइक हुई है। नंद की राज सभा में सुंदर्यों का नरित, बहुद ब्रामर संगहर्स, युद भूमी में इस्त्रियों द्वारा घायलों की सेवा, सुस्त्रुसा कारे, रणनीती, कुटनीती, सेना, कला, वैपार, जनता और राजा के संबंध, आधी-आधी घटना प्रसंग चंद्रग कहा है, जहां तक संभव हुआ है, इतिहास की मुल्प प्रकृति का अनुसरण किया गया है, सुसंबधता अस्थापित की गई है, प्रन्तु जहां कल्पना का प्रयोग नितांत अवस्यक है, वहां नाटककार की स्वतंदरता का भी प्रसाद ने उप्युक्त आस्रय लिया ह संचेप में कहा जा सकता है कि चंद्रगुप नाटक में नाटककार प्रसाद ने इतिहास के साथ कल्पना का सुन्दर समनवयक कर एक तो अपने उद्देश से की पूर्ति कर ली है, दूसरे इतिहासिक नाटक रचने वाले नाटककारों को प्रेणना तिथा नमीन दिशा भ रंग बंच के निकट लाने का भी अच्छा प्रयास हुआ है, आईए अब इसके कथानक की तरफ आगे बढ़ते हैं, कथानक के ही क्रम में पात्रों की भी चर्चा करते चलें ताकि समझने में असानी होगी, उनके नाम आप यहां देख सकते हैं, स्क्रीन पर लिख दिया है इसमें चानक्य, चंद्रगूप्त, सिकंदर, सिल्यूकास, नंद, राच्छास, सिंगराण, आमभीक और प्रवत्तेस्वर भूमिका अहम है, जो कथानक इनलों के अगल वगल घूमता है, इस्त्री पात्रों में अलका, कार्नेलिया, सुवासनिक ही प्रमुक पात्रों के र इनके नो होने पर भी कथा विकास में कोई बाधा पढ़ने की संभावना नहीं थी, इनके अत्रिक्त कल्यारी की सहलिया नीला और लीला, तथा कार्नेलिया की सहलिया एलिस, ऐसे सहायक नारी पात्र हैं, जिनका समावे दोनों राजकुमारियों के गौरों का परदर्शन कर हैं, यह नाटक वैसो तो चार अंकों में है, और अगर कथाना को तीन भागों में देखा जाए, तो ज्यादा उचीत होगा, एक अक्रमन कारियों का दल, दूसरा मगत समराट नंद के सहायक, तथा तिसरा, इन लोगों का विरोद कर भारत में एक अखंड सक्तिसाली समराज के अकांची राष्ट्र भक्तों का दल, जिसमें चानक के चंद्रगुप्त प्रमुख रूप से हैं, यह कथाना को इन पात्रों के साथ जोडते हुए देखते हैं, नाटक के प्रथम अंके प्रथम द्रिश्य में ही कथा के मूले देशे का संकेत मिल जाता है, तच्छ सिला के विद्यापीट में चानक सिंघरण, चंद्रगुप्त, अलका और आमभीक के मध्य जो वारता लाफ होता, उसे पता चलता है कि सिकंदर भारत पर आक्रमण करने वाला है, पंचनद नरेश परवत्तेश्वर के साथ अपनी सत्रुता के कारण तच्छ सिला का इवराज आम हतरे को रोकने के लिए हम चानक के को प्रतन सिल देखते हैं, वो अपने सिस्यों चंद्रगुप्त और सिंघरण को अपनी योजना का कर्यानवित का मुख्य साधन बनाता है, आमभीक की बहन अलका की सानुभूती भी इनहीं लोग के साथ है, यहीं हम चानक के के देश रच होने लगता है, यहीं सिंघरण और अलका के एक दूसरे के प्रती सनहा कुल हिर्दियों का भी अभास मिलना सुरू हो जाता है, इसके उपरान देश रच्छा की इस भूमका का विस्तार होता है, कथा के पुरू मग समराठ नंद का विलासी रूप सामने आता है, फिर उसका प्रत्या चारी रूप असपस्ट होता है, चानाके और चंद्रगुप्त तच सिला से पाटली पुत्र जा पहुंचते हैं, दोनों वहीं के रहने वाले हैं, दोनों अपने बाले कालिन स्मृतियों को दोहराते हैं, चानाके अपनी बाले सकी सुहासनी को याद करता है, और चंद्रगुप्त एक चीते से नंद पुत्री कल्याणी की रच्छा कर उसके साथ अपने पुराने परचे को नया बनाता है। पर आ जाते हैं। राच्छस का बौध प्रेम ब्रामः द्वेस बन जाता है। मानुवे सब वहां उसकी पराजय के साची बनने के लिए ही उपस्थित हुए है। इससे आगे चंद्रगुप मालविका का प्रथम द्री से सामने आता है। यहां केवल एक ही बात काम की होती है कि यवन सेना में यह अफवा फैला दी जाती है। कि आगे मगत का कई लाक सैनिक सिकंदर का सामना करने के लिए खड़े हैं। यह सुनकर यवन सेना में आतंग फैल जाता है। यहां से कारे की गती जो बीच में स्थिल सी हो गई थी पूना वेक पकड़ लेती है। अलका सिंगरण को प्रवतेश्वर के बंदिग्री से मुक्त कराने के लिए ससर्थ प्रवतेश्वर की रानी बनना स्विकार कर लेती है। प्रवतेश्वर सिकंदर का आदेश पाकर उसका सहायता करने जाता है। उसी अवसर का लाव उठाकर अलका भी उसके राजमहल से भाग निकलती है। विवा में सिकंदर की उपस्तिती दिखा कर सिकंदर के भारत आक्रमल का उपसनहार कर देता है। द्वन्द युद के लिए ललकारना आधि घटनाय भाविस में चंदरगुप्द द्वारा द्वन्द युद में फिलिप्स के वद और फिर अंत में चंदरगुप्द कारनेलिया के विवाह की सूचक घटनाय है। इन सम बातों से निपट कर अब कथा पूरी तरह से मगत की राजनीति की ओर मुड़ जाती है। इसमें पहले नंद की का मुकता और कुर्ता का परदसन का भावी प्रजा के लिए बिद्रोह की भूम का त्यार हो जाती है। चनक की अपनी कुटनीती द्वारा नयना प्रकार के घटनाओं को जन्म देता हुआ अंत में सक्टार द्वारा नंद का वद करवा कर चंद्रगुप्त को मगत का समराट घोसित कर देते हैं। इस प्रकार इस अंक की समाप्ति तक चानक के क्या दूसरा लच्छ पूरा हो जाता है। जो चंद्रगुप्त को मगत का समराट बनाना होता है। यह कथा मंद्र और तिवर गती से अनेक सार्थक और निर्थक दिर्शियों का नियोजन करती हुई अपनी यात्रा के महत्वपूर्ण पराओं पर पहुं जाती है। और यहां से फिर चतुर्थ अंक का सुरुवात होता है और यही इसका अंतिम अंक है। कथा अपने अंतिम लच्छ भारत को एक निसकंटक अखंड समराज का रूप देने के लिए आगे चल पड़ती है। वहां से चानक्य की कुटनिती का चक्र चलना पुना आराम हो जाता है। अपने इसी लच्छ को पूरा करने के लिए नाटक कार पहले परवतेश्वर और कल्याणी को कथा मंच से हटा देते हैं। परवतेश्वर मगत का आधा समराज पाने की इच्छा पाले हुआ था। और कल्याणी चंद्रगुप्त को हिर्देश्वरी बनाने की ठानली थी। अता नाटकार परवतेश्वर और कल्याणी की मुठभेल कराकर पहले कल्याणी द्वारा परवतेश्वर की हत्या करवा देता है और फिर कल्याणी चंद्रगुप्त से प्रेम करते हुए भी अपने पिता के बिरोधी चंद्रगुप्त से प्रणय संबंद अस्थापित करती ह फिर उसे यहां नूचित लगता है और वहां आत्महत्या कर लेती है। उसके मातापिता को साथ ले सन्यास गरहन करने चला जाता है। नामकरण और उसके उद्देश से पर चर्चा कर लेते हैं। नाटककार का मूल्य उद्देश तो उस प्राचीन भारतिय सक्तिसाली मौरिस समराजी की अस्थापना दिखाना रहा है। जिसे प्राचीन भारतिय इतिहास के उस गौरवसाली यूग की निव डाली थी। जो एक हजार वर्स का लंबा ब्योधान पार कर भारतिय इतिहास का स्वर्ण यूग कहलाया। डाक्टर दसरत ओजा के नुसार चंद्रगुप्त में परसाजी की सबसे बड़ी देन है चानक के। इस नाटक में प्राचीन काल के उस राष्ट्रिय स्वतनता संग्राम का अंकन किया गया है जब भारत्व विदेसी आक्रमण हो रहा था। और भारत के राजा पारस्परिक, द्वेस, लालच, अहंकार और विलास के मया जाल में फसे रहते थे। चानक के चंद्रगूप, सिंगहराण, अलका आदी ने देश के उस संकट और अंतरिक दुर्दसा से चिंतित हो एक योजना बत तरीके से पहले विदेवसियों से देश की रच्छा की थी और फिर नंद जैसे कुरूर विलासी देशी सासकों का उनमुलन कर सुसासन के प्रकार इन देश भक्तों को देशी और विदेशी दोनों प्रकार के सत्रूओं के विरूद संगर्ष करना पड़ा था। रियासतों के राजा नवाब जो भोग विलास में डूबे हुए अपनी प्रजा को पसुओं से भी तुछ समझते थे। ये राजा नवाब अंग्रेज से आश्रित और उनके कटर समर्थकते। इसलिए राष्ट के दीवानें को इन तीनों ही वर्गों के विरूद संगर्ष करना पड़ा था। इस प्रकार प्रसाद ने चंद्रगुप्त यूगी घटना को पुना नाटक के द्वरा प्रस्तूत कर उस संगहर्ष के माध्यम से अपने वह वर्तमान यूग में हो रहे संगहर्ष को ही आगे बढ़ाने की प्रणा परदान की थी। आईए अब अगले बिंदु भासा सहली के तरफ आगे बढ़ा जाए। वास्तों में नाटकों में भासा विश्यक प्रयोगों को लेकर प्रसाद का अपना एक निश्ची द्रिष्ट कोंड था। क्लिष्टता आदि के विशा में प्रसाद का कतन है। के अनुसार भासा पात्रों की संस्कृतिक अनुसार भाव और विचारों में तार्तम में होना भासाओं के परिवर्तन से अधिक उप्यूक्त होगा। चंद्रगुप्ट नाटक में मनुवेगो और प्रोलता नाटक की गरिमा के साथ द्रिष्टि गोचर होते हैं। इसमें मनुवेग को व्यक्त करने की अपूरुच हमता है। चंद्रगुप्ट का कथानक भारती इतिहास के भव यूग से संबंदी थे। अता भासा में यूगानुकूल भविता रहनी ही चाहिए। जैसा की चंद्रगुप्ट में राजनीतिक, दार्शनिक, विचारों के गंभीर भाव की अभिविक्ति हुई है। अता भासा की वैसी ही गंभीरता का होना स्वभाविक एवं आवस्यक जान पड़ता है। चंद्रगुप्ट की भासा में एकतंतरता रहते हुए भी पात्रेवं प्रसंग की अनुकूलता है। उदारन के लिए चालकी की भासा को ही लिया जा सकता है। राजनीतिक, इस्थिति की बैख्या करते हुए उसकी भासा देखिए। चंद्रगुप्ट तुम मालवा हो और यह मगत, यही तुम्हारे मान का उसान है। चंद्रगुप्ट नाटक में भारती वा पास्चात सैलियों का भी समन में हुआ है। रश सिधान्त को परमुकता देकर भी नाटक को पूर्ण तथा सुखान्त नहीं बना पाए। वैसे भी जैसंकर प्रसाद जी अक्सर अपने नाटकों या अनिरचनाओं में कहीं ने कहीं वह कविता के कुछ अंस डाली देते हैं। वह काम यहां भी उन्होंने किया है। प्रसाद जी ने पास्चात सैलिक अनुसार संगर्ष को इस नाटक में परमुकता दी है। जिससे यह पता लगता है कि इनकी इस नाटक में भी पास्चात नाटक का छाप पड़ा है। आदर्ष को अस्थान देकर अतिय अथार्थ का बहिसकार इसमें किया गया है। इस प्रकार आधुनिक और पास्चात सैलिक के साथ भारती पड़ती के मूल रूप का ऐसा सुख़त समिसरण परसाद ने किया है कि उनके नाटकों का गौरव और महत्व अखंड हो गया है। इस नाटक में कुल 13 गीत है यदि एक गीत में 6 मिनट का समय भी लगे तो डेड़ घंटा गीतों में ही निकल जाएगा। कुछ घटनाओं को सुच मुरूप से दिखा कर नाटक के अकार को कम किया जा सकता है। नाटक का आदी और अंत आकरसक और प्रभावसाली है। इसमें अनेक द्रिश से बड़े रोचक है। इसमें वीर और सिंगार रस एक साथ मिलकर चलते हैं वह अदवूत है। सबसे बड़ी बात यह की इसमें दो मत नहीं हो सकते कि चंद्रगुप्त को पढ़ने या देखने के बाद उसका एक अमिट प्रभाव दर्शक पर न पढ़ता हूँ। आई अब निश्कर्श की तरफ आगे बढ़ते हैं। अलोक में मंडित है। चानक के सूर्य को अपने प्रकास का समर्पन कर उसकी पूजा करते दिखाई देता है। चंद्रगुप्त और सिंगरण आदी उसके साध्य को पूर्ती करने के साधन मात्र है। यहां तक कि इन सास्त्रधारियों कोरण नीती और सैनिसंचालन का निर्देशन भी चानक के द्वारा ही मिलता है। इनकी विजए गाथाएं उनके उंगली परिचालन से प्राप्त दिशा बोध का ही परिणाम है। चंद्रगुप्त राजा है प्रन्तु वह चानक के द्वारा बनाया हुआ राजा है। चानक्ये ने उसे बनाया है, वह चानक्ये के बीना कुछ भी करने में समर्थ नहीं है, चंद्रगुप्त द्वारा छोटा सा प्रस्थ करने पर भी यह प्रस्थ अभी मत करो, चलो अपना काम करो, विवात करना तुम्हारा काम नहीं, जैसे उत्तरों से चानक्ये के नायकत्व का बोध होता है और दूसरी तरफ इस कहानी में चारो तरफ चंद्रगुप्त घूम रहा है चंद्रगुप्त का इस कहानी का नायक भी चंद्रगुप्त बनाया गया है इस कहानी का इस नाटक का नाम भी चंद्रगुप्त रखा गया है यदपी चानक की किरिया सिलता को देखते हुए और उसकी सक्ति की एक अस्थता के द्रिष्टी कोंड से उसे नायक मान लेने को मन कर सकता है फिर भी वही चंद्रगुप्त के किरिया कलाप उसकी वीरता साहस और मानिवी गुणों के करण उसका नायक बना रहना असंगत नहीं लगता अपने लच्छे की पूर्ती के लिए चानक के परोच रूप से किरिया सील है तो चंद्रगुप्त परेच्छ रूप से यह सत्य है कि चानक के मूल प्रेरक भाव है तो उसकी पूर्ती चंद्रगुप्त है वही सप्राप्ती फल का उपभोगता है आखिर में सभी कारियों को अच्छी तरह से पूरा कर लेने के बाद सिध्धी उद्देशे और फल को भोगने के लिए चंद्रगुप्त ही रह जाता है। अता इस नाटक का नायक चंद्रगुप्त ही है न कि चानक के है और साथियो इस प्रकार चंद्रगुप्त नाटक की साहितिक समीच्छा समाप्थ हुई। वैसे तो समीच्छा में और भी बिंदू आते हैं जैसे कथोप कथन, उद्देश समस्याएं, अभनियता, परन्तु चुकी एक वीडियो के माध्यम से इसे आपके समझ प्रस्तूत करना है, इसमें समय ज़्यादा लगता है, कई बार लोग सुनते भी नहीं, अता थोड़ा सा रोचक्त, थोड़ा सा इसे रोचक्ता पुन तरीके से हमने आपके समझ प्रस्तूत करने का प्रयास किया है, उसी करम में कुछ बिंदू को हमने छोड़ा है, पर उनकी भी बाते कहीं ने कहीं हमने किया, अगर ध्यान से देखा जाएगा, तो वो सारे बिंदू भी हैं, चाहें वो चालक्य के उपर हो अथवा चंद्रगुप्त के उपर हो। इसमें नायक चालक्य और चंद्रगुप्त दोनों कभी-कभी जान पड़ते हैं लेकिन वो भी हमने अभी असपस्ट कर दिया है। दोस्तों अगर आपको यह प्रस्तूती पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और इसके पाले हमने धुरुस्वामनी नाटक भी बनाया है आप चाहें तो उसे भी देख सकते हैं इसके बाद और भी कई नाटक हैं जिनको हम आगे लेकर के आएंगे इसी चैनल पर अगर आपने चैनल सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी अवस्य कर लें ताकि उसकी सुचना आपको सबस्समाइर मिल सके अगर आपको यह प्रस्तूति अच्छी लगी तो आप आपने साथियों के साथ सेर करिएगा हम फिर मिलेंगे किसी नए बिंदू पर नए मुद्दे के साथ तब तक के लिए नमस्कार जै हिंदी जै भारत